Hi everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात होने वाली है फेस सीरम के बारे में। हम में से बहुत सारे लोगों को यह शिकायत है कि फेस सीरम को तो हम यूज़ कर रहे हैं लेकिन उसका फ़र्क हमारे चेहरे पर नहीं दिख रहा है। किसी किसी को फेस सीरम use करने के बाद पिंपल्स आ जाते हैं तो किसी किसी को उनकी स्किन डल लगने लगती है। तो आज की इस वीडियो में बात होने वाली है कि हम आखिर ऐसी कौन सी गलतियाँ करते हैं जिससे फेस सीरम का सही फ़ायदा हमारी स्किन को नहीं मिल पाता है। फेस सीरम को हमें कितनी क्वांटिटी में यूज़ करना है, किस स्किन टाइप के लिए किस फेस सीरम का यूज़ करना चाहिए और सबसे ज़रूरी बात, आखिर फेस सीरम को उपयोग करने का सही तरीका क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए बात करते हैं कि आखिर फेस सीरम को यूज़ करते समय हमें किन बातों का ध्यान रखना है। सबसे ज़रूरी और सबसे पहली बात है कि आपको अपने चेहरे को अच्छे से वॉश करके ही फेस सीरम का यूज़ करना है। अब अपने चेहरे को अच्छे से फेस वॉश की हेल्प से वॉश कीजिए, उससे हाथ अपने आप ही वॉश हो जाएंगे और उसके तुरंत बाद फेस सीरम का यूज़ कीजिए। बीच में बहुत टाइम मत दीजिए, नहीं तो जो गंदगी है वह आपके चेहरे पर जमा हो जाएगी और फेस सीरम का सही फायदा आपकी स्किन को नहीं मिल पाएगा। तो जब भी हमें फेस सीरम को यूज़ करना है, अपने चेहरे को अच्छे से वॉश करना है। दूसरी गलती ये है कि हम जब भी फेस सीरम का यूज़ करते हैं, हम उसकी एसिड की मात्रा पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते और सीरम को खरीद लेते हैं। लेकिन जब भी आपको फेस सीरम को यूज़ करना है, आपको खरीदते समय इस बात का ध्यान रखना है कि उसमें उसकी मात्रा कितनी है। मान लीजिए कि यदि आप विटामिन सी सीरम का प्रयोग कर रहे हैं तो आप देखिए कि उस सीरम में विटामिन सी की मात्रा कितनी है। यदि विटामिन सी की मात्रा आपके सीरम में बीस प्रतिशत से ज़्यादा है तो वह सीरम आपकी स्किन पर बिल्कुल भी फायदा नहीं करेगा, बल्कि आपकी स्किन को डैमेज करने लगेगा, डल करने लगेगा। तो आपको उसकी एसिड की मात्रा पर बहुत ध्यान देना, यानी कि आपको जब भी किसी सीरम का प्रयोग करना है और आप किसी एसिड को यूज़ करना चाहते हैं तो उसमें उस एसिड की मात्रा का जरूर ध्यान रखिए, क्योंकि यदि आप उसको ज़्यादा परसेंट में यूज़ करेंगे तो आपकी स्किन डैमेज होने लगेगी। कई सारे लोगों को यह शिकायत होती है कि हम फेस सीरम का प्रयोग तो कर रहे हैं लेकिन उसका फ़र्क हमारे चेहरे पर नहीं दिखाई दे रहा। देखिए, किसी भी चीज़ को वर्क करने में टाइम लगता है और यदि आपको एक हफ्ते ही हुए हैं किसी सीरम को प्रयोग करते समय और आप सोच रहे हैं कि उसका फ़र्क हमारे चेहरे पर एकदम से दिखने लगेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। वैसे भी नई कोशिकाओं को आने में टाइम लगता है, तो किसी भी सीरम का प्रयोग करें, उसका एक दो महीने लगातार प्रयोग करें, उसके बाद ही उसके रिजल्ट आपके चेहरे पर अच्छे से दिखने स्टार्ट होंगे। फेस सीरम को यूज़ करते समय इस बात का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है कि जब भी आप फेस सीरम का प्रयोग कर रहे हैं, आपकी स्किन पर कोई एलर्जी ना हो, कोई इरिटेशन हो और सबसे बड़ी बात कि कोई एक्ने एक्टिव ना हो। यदि आपके जो पिंपल्स हैं वह दर्द हो रहे हैं, रेड कलर के हैं या फिर आपकी स्किन पर और भी ज़्यादा एलर्जी है, तो आपको फेस सीरम का बिल्कुल भी प्रयोग नहीं करना चाहिए और आप जिस फेस सीरम का प्रयोग कर रहे हैं उसका उपयोग करना बंद भी कर देना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि फेस सीरम का प्रयोग करने से आपकी यह प्रॉब्लम और भी ज़्यादा बढ़ जाए। तो सबसे पहले डॉक्टर की हेल्प से उसका ट्रीटमेंट लीजिए, उसके बाद ही फेस सीरम का यूज़ कीजिए। और यदि आप फेस सीरम का तब भी प्रयोग करना चाहते हैं तो डॉक्टर जिस फेस सीरम को बोले आपको उसी फेस सीरम का यूज़ करना चाहिए। फिर आप फेस सीरम का यूज़ करें, आपको इस बात का ध्यान रखना है कि फेस सीरम को कभी भी ऑयल की तरह लेके इस तरह से अपने चेहरे पर नहीं लगाना है। इससे फेस सीरम का सही फायदा आपकी स्किन को नहीं मिलेगा और फेस सीरम केवल बर्बाद जाएगा। तो जब भी फेस सीरम को यूज़ करें आप इसको एप्लीकेटर की हेल्प से लगाएं। जैसे कि मेरे पास यह फेस सीरम है, इसमें यह एप्लीकेटर आया है, आप सीधे स्किन पर फेस सीरम को रखकर लगा सकते हैं, या फिर इस टाइप के फेस सीरम आते हैं जिनमें यह पंप होता है, तो पंप की हेल्प से आप अपनी हथेली पर थोड़ा सा फेस सीरम लीजिए और उसके बाद अपने फिंगर्स की हेल्प से डेप डेप करके अपनी स्किन पर मसाज करके फेस सीरम को लगाएं। कभी भी इस तरह से फेस सीरम को नहीं लगाना चाहिए, आपका फेस सीरम केवल बर्बाद जाएगा, आपके हथेलियों पर पूरा का पूरा सिमट जाएगा, चेहरे तक नहीं पहुंचेगा और उससे आपकी स्किन पर कोई भी फर्क नहीं दिखेगा। फेस सीरम को यूज करते समय हम में से बहुत सारे लोग यह गलती करते हैं कि फेस सीरम को अप्लाई करने के बाद ऐसे ही छोड़ देते हैं। देखिए, फेस सीरम जो होता है वह जो हवा में होता है वह घुलनशील होता है, तो इसलिए वह उसके जो छोटे-छोटे पार्टिकल्स होते हैं वह हवा में बहुत ही जल्दी उड़ जाते हैं। इसलिए जब भी हमें फेस सीरम को अपने चेहरे पर अप्लाई करना है, उसके एक मिनट के अंदर हमारा फेस सीरम एक मिनट के अंदर हमारी स्किन पर अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाता है। तो उसके एक मिनट के अंदर आपको किसी भी मॉइस्चराइजर क्रीम का जरूर प्रयोग करना है, जिससे आपका फेस सीरम आपकी स्किन पर लॉक हो जाए। यदि आप अपने फेस सीरम को लॉक नहीं करते हैं तो वह बहुत जल्दी हवा में घुल जाता है और स्किन पर वर्क करने का उसको टाइम ही नहीं मिलता। इसलिए बहुत अच्छे मॉइस्चराइजर से, नाइट क्रीम से या फिर किसी जेल से आप उसको लॉक कर दीजिए, जिससे आपका फेस सीरम आपकी स्किन पर रहे और वह बहुत अच्छे से वर्क करता रहे। बहुत सारे लोगों को एक और शिकायत होती है कि हमारा सीरम जो है हमारी स्किन पर बहुत ही अच्छा वर्क कर रहा है, हमें अपनी स्किन लाइट दिखने लगी है, ग्लोइंग करने लगी है, लेकिन हमें पिंपल्स भी आ गए हैं। तो यदि आपकी एक्ने प्रोन स्किन है तब आपको फेस सीरम का यूज़ करने के पहले उसका पैच टेस्ट लेना बहुत ज़रूरी है। लगभग एक हफ्ते उसको थोड़ा-थोड़ा करके यूज़ कीजिए और उसके बाद ही यदि आपको एक्ने नहीं आते हैं तब उसको रेगुलर यूज़ कीजिए। यदि आपकी पिंपल्स वाली स्किन है तो प्लीज़ उसको यूज़ करने के पहले पैच टेस्ट जरूर लीजिए। सारे लोगों को यह शिकायत होती है कि हमने फेस सीरम लगाना स्टार्ट किया है और हमारी स्किन और भी ज़्यादा डल लगने लगी है, तो यह होना बिल्कुल नॉर्मल है, क्योंकि हमारी स्किन को किसी भी नई चीज़ को एक्सेप्ट करने में थोड़ा सा टाइम लगता है और हमारी स्किन थोड़ा सा बिहेवियर अलग करने लगती है। तो पाँच से दस दिन, पंद्रह दिन का टाइम दीजिए। फिर भी यदि आपकी स्किन डल लग रही है तभी तय कीजिए कि हमें फेस सीरम को आगे लगाना है या नहीं। लेकिन दो से चार दिनों में यह बिल्कुल भी नहीं होता कि आपकी स्किन एकदम से ब्राइट होने लगे, एकदम से ग्लोइंग होने लगे, क्योंकि स्किन को और सीरम को वर्क करने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो सीरम को थोड़ा सा टाइम दीजिए। फिर भी यदि आपको फ़र्क नहीं दिख रहा है तब आप देखिए कि आपको इस सीरम को प्रयोग करना है या नहीं, लेकिन सीरम को वर्क करने के लिए थोड़ा सा टाइम दीजिए। सारे लोगों के साथ यह होता है कि उनकी स्किन टाइप कुछ और ही होती है, वो कुछ और ही स्किन टाइप की लोगों का सीरम यूज़ करते हैं। जैसे कि उनकी ऑयल स्किन है लेकिन वह ऐसे सीरम का यूज़ कर रहे हैं जो ड्राई स्किन के लिए है, या किन्हीं किन्हीं की ड्राई स्किन है लेकिन वह ऐसे सीरम का यूज़ कर रहे हैं जो ऑयल स्किन का है, तब भी यह सीरम आपके स्किन पर बहुत ही अच्छा रिजल्ट नहीं देते हैं। इसलिए अपनी स्किन टाइप के अनुसार फेस सीरम का चुनाव करना चाहिए। जैसे कि यदि, तो यदि आपकी ऑयल स्किन है तो आप वाटर बेस्ड सीरम को यूज़ कीजिए, और यदि आपकी ड्राई स्किन है, कॉम्बिनेशन स्किन है, तो आप फिर ऑयल बेस्ड सीरम को यूज़ कर सकते हैं और क्रीम बेस्ड सीरम को यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको तय करना है कि आपका स्किन टाइप क्या है, उसी के अनुसार आपको फेस सीरम का यूज़ करना है। तो अब बात करते हैं कि आखिर फेस सीरम को उपयोग करने का सही तरीका क्या है। तो सबसे पहले अपने चेहरे को बहुत ही अच्छे से फेस वॉश की हेल्प से वॉश करना है, उससे आपके हाथ अपने आप ही वॉश हो जाएंगे। उसके तुरंत बाद ही हमें अपने चेहरे को अच्छे से ड्राई करके फेस सीरम का यूज़ करना है।
Face serum में यदि आपके एप्लीकेटर दिया हुआ है तो एप्लीकेटर की हेल्प से पाँच से छः बूंदों को अपने चेहरे पर रखें और अपने फिंगर की हेल्प से हल्की हल्की मसाज करनी है और थोड़ा सा फिंगर की हेल्प से पुश करना है, जिससे वह फेस सीरम हमारे स्किन के अंदर तक जा सके। उसके बाद एक मिनट तक हमें ऐसे ही छोड़ देना है और एक मिनट बाद अच्छे मॉइस्चराइजर का प्रयोग करना है। तो यह था आज का वीडियो। उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा और फेस सीरम के बारे में आपके मन में जो क्वेश्चन थे उनके आंसर मिल गए होंगे। तब भी यदि आपके मन में कुछ और है तो आप मुझसे कमेंट्स करके पूछ सकते हैं, मैं हर कमेंट्स का आंसर देती हूँ। तो यह था आज का वीडियो। यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.